नमस्कार दोस्तों, तो finally after 34 years Indian government education policy में बहुत बड़ा चेंज लेकर आई है। तो आज इसके बारे में डिटेल से जानेंगे क्या इसका फ़ायदा मिल सकता है आने वाली जनरेशन को और क्या इसका criticism किया जा रहा है अपोजिशन के द्वारा। आज हर एक टॉपिक पे बात करेंगे, इससे जुड़े मेरे साथ लास्ट तक बने रहें। चैनल को Subscribe ज़रूर करें, इस अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
म्यूजिक।
तो इस पॉलिसी के बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो हमारे जो इसरो के फॉर्मर चीफ हैं के कस्तूरी रंगन, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी जिनके द्वारा 2019 में पिछले ही साल एक ड्राफ्ट सबमिट कराया गया इंडियन गवर्नमेंट को, जिसके तहत ये पूरी पॉलिसी डिज़ाइन करी गई है। तो आज इसके बारे में डिटेल से जानते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो सही करी गई है इस पॉलिसी के अंदर वो ये करा गया कि अपनी एचआरडी मिनिस्ट्री, जो human resource development मिनिस्ट्री है, उसका नाम चेंज करके education मिनिस्ट्री कर दिया गया, जो कि बहुत सही चीज़ है। हमेशा लोग कंफ्यूज रहते थे इसके बीच में कि ये एचआरडी मिनिस्ट्री काम क्या करती है, किस फील्ड में काम करती है। तो अब पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक इसको नाम दे दिया गया, जो कि बहुत सही चीज़ है। तो मैं आपसे बात करूंगा School level से लेकर हायर education तक एक एक स्टेप वाइज कि इसमें क्या क्या चेंज किया गया School level से हायर education तक। तो School level में अगर देखा जाए तो सबसे पहली चीज़ जो School education system में टेन प्लस टू वाला पैटर्न होता था उसको ख़त्म कर दिया गया और उसको रिप्लेस करके five plus three plus three plus four वाला सिस्टम ऐड कर दिया गया। तो जिसमें पहले पाँच साल में बच्चे की pre nursery, nursery, KG, first, second ये सब कवर किया जाएगा, जिसमें कि जो बच्चे को नॉर्मल लैंग्वेज सिखा दी जाएगी, जो कि चल रहा है अभी भी बेसिक चीज़ें जो। तो फिर जो नेक्स्ट थर्ड ईयर प्लान है जिसको प्रिपरेटरी स्टेज का नाम दिया गया, जिसमें बच्चे की third, fourth and fifth class को कवर किया जाएगा, जो कि बेसिक गेम्स के साथ पढ़ाया जाएगा। जिसमें और एक चीज़ और ऐड करी गई है गवर्नमेंट के द्वारा इसमें, जो बच्चा जिस स्टेट में पढ़ रहा होगा उसको वहाँ की रीजनल लैंग्वेज में भी पढ़ाया जाएगा, जिसका criticism भी किया है, जो मैं आगे आपसे डिस्कस करूंगा जिसके बारे में। तो फिर आता है नेक्स्ट ईयर प्लान, जिसमें बच्चे की सिक्स, सेवन्थ और एट्थ को कवर किया जाएगा, जिसमें बहुत मेजर चेंज करें। मेरे को तो पर्सनली बहुत अच्छे लगे, बाकी आप अपने बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में आपको कैसा लगा। इसमें चेंज ये किया गया कि बच्चे को सिक्स क्लास से कोडिंग से इंट्रोड्यूस करा दिया जाएगा, जो कि कॉलेज टाइम पे बच्चे सीखते थे, अब वो सिक्स क्लास में ऐड कर दी गई है कोडिंग। प्लस इसमें वोकेशनल education भी ऐड कर दी गई है, बच्चे वोकेशनल education भी ले सकते हैं, जैसे कारपेंट्री, इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बिंग वगैरह, ये सब भी इसके अंदर ऐड किया गया है। और मेरे को तो बड़ी सही चीज़ लगी कि ये सब चेंज कर दिया गया है, क्योंकि पहले क्या होता था कि बच्चे ट्वेल्थ कर लेते, कॉलेज कर लेते थे, लेकिन उनको घर के बेसिक काम नहीं आते थे, जैसे कि घर का टैप चेंज करना या बल्ब बदलना। तो अब गवर्नमेंट ने इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए ये सब भी चीज़ इनमें ऐड कर दी गई है, ताकि बच्चे School से ही ये सब चीज़ें सीख के निकले कि बेसिक काम कैसे किए जाते हैं। और फिर आता है नेक्स्ट फोर ईयर प्लान। पहले क्या होता था कि बच्चे को आफ्टर टेंथ एकदम प्रेशर पड़ता था काफ़ी ज़्यादा स्टडीज़ का, एकदम इलेवंथ और ट्वेल्थ में। पर अब गवर्नमेंट ने इस चीज़ को डिवाइड कर दिया अब चार सालों के अंदर, नाइन्थ, टेंथ और इलेवंथ और ट्वेल्थ के अंदर। और इसमें जो सबसे मेजर चेंज करा गया वो ये करा गया गवर्नमेंट के द्वारा कि no hard separation of streams करा गया, जिसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी स्टूडेंट के पास, उसका जो सब्जेक्ट पढ़ने का मन होगा वो वो सब्जेक्ट पढ़ सकता है। पहले क्या होता था कि अगर साइंस ले लेते थे बच्चे तो सारे साइंस के सब्जेक्ट आते थे, फिर बाद में बच्चे से पढ़ा नहीं जाता था, फिर दिक्कतें आती थी, डिप्रेशन वगैरह ये सब। पर अब ये सब चीज़ें ख़त्म कर दी गई है। बच्चे का अगर मान लो पढ़ने का मन है फिजिक्स तो फिजिक्स ले ले, और उसका मन है साथ में पोल साइंस तो पोल साइंस ले ले, वो पोल साइंस पढ़ सकता है आराम से बिल्कुल। तो ये सब कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें करी गई हैं इस education policy में। तो इसमें और भी काफ़ी अच्छे अच्छे मज़ेदार से चेंज किए गए हैं, जिसमें कि वोकेशनल स्टडीज़ को बहुत ज़्यादा फोकस दिया जाएगा सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक, और बैगलेस डेज को इनकरेज किया जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को आर्ट्स के लिए, स्पोर्ट्स फंक्शन के लिए, इन सब के लिए ज़्यादा बुलाया जाएगा बच्चों को बिना बैग के। और जो करिकुलम कंटेंट है उसको रिड्यूस किया जाएगा बच्चे के लिए, और जो इंक्वायरी बेस्ड, डिस्कशन बेस्ड और डिस्कवरी बेस्ड education ज़्यादा होगी। रट्टोफाई वाला सिस्टम ख़त्म कर दिया गया है बिल्कुल ही, जैसा कि बताया मैंने आपको। रट्टोफाई वाला सिस्टम नहीं होगा कि बच्चे के दिमाग पे ज़्यादा जोर ना पड़े। और न्यूट्रिशन और हेल्थ चेकअप्स भी रेगुलर होंगे बच्चों के। और importance of board exam to be reduced, जिसमें कि बच्चों के दो एग्ज़ाम होंगे साल में, जो कि ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव बेस्ड एग्ज़ाम होंगे, ताकि बच्चे के दिमाग पे ज़्यादा जोर ना पड़े। एक ही बारे में एग्ज़ाम देते थे जैसे बच्चे पहले, वो वाला काम नहीं होगा। तो ऐसे कुछ मेजर चेंजेस करे गए हैं हायर education level पे भी, तो आइए उनके बारे में जानते हैं। तो हायर education में जो मेजर चेंज करे गए हैं उनमें से पहला चेंज ये है कि जो डिग्री कोर्सेज होंगे उनमें मल्टीपल एग्जिट ऑप्शंस होंगे। पहले की तरह नहीं होगा कि एक बार चार साल का अगर कोर्स ले लिया तो चार साल करना पड़ेगा, अब वो काम खत्म कर दिया गया। तो जो इसमें चेंज किए गए हैं वो चेंज ये किए गए, मान लो आपने चार साल का कोर्स लिया, लेकिन आपने चार साल का कोर्स लेने के बाद साल भर के बाद आपके घर में कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गई या आपका वो कोर्स आगे करने का मन नहीं कर रहा, तो आप उस कोर्स को साल के बाद छोड़ सकते हैं। उस साल के लिए आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा आपको पहले साल का, और जो आपके पहले साल के जो क्रेडिट्स होंगे, जो आपके सब्जेक्ट क्रेडिट्स होते हैं, वो कॉलेज में ऐड हो जाएंगे, जिसकी वजह से आप कभी फ्यूचर में दोबारा एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप सेकंड ईयर में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो सेम ऐसी सेकंड ईयर के लिए आप अगर सेकंड ईयर में कोर्स छोड़ते हैं तो उसके लिए आपको डिप्लोमा मिलेगा, आप अगर थर्ड ईयर में कोर्स छोड़ते हैं तो उसके लिए आपको डिग्री मिलेगी, और अगर आप कंप्लीट करते हैं फोर ईयर का पूरा तो आपको उसके लिए रिसर्चर की डिग्री मिल जाएगी। तो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक सी ये चीज़ लग रही है। तो ऐसी काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें करी गई हैं इस न्यू पॉलिसी के अंदर। तो और भी कई नई नई चीज़ें ऐड करी गई हैं इसमें, जैसे अब साल में दो बार कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा हायर education के लिए, और जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होगी टीचिंग के लिए वो फोर ईयर की बी एड डिग्री होगी, और फाइनेंशियल ऑटोनॉमी दी जाएगी पैंतालीस हज़ार एफिलिएटेड कॉलेजेस को, और साथ ही साथ जो एकेडमिक बैंक है वो इस्टेब्लिश किया जाएगा जो कि क्रेडिट को स्टोर करेगा स्टूडेंट्स के, और एक कॉमन रेगुलेटरी बॉडी बनाई जाएगी एच ई सी आई, ये सबको U G C, A I C T E इन सबको रिप्लेस करके higher education commission of India को इस्टेब्लिश किया जाएगा। और जो education में अब जो जीडीपी जो इन्वेस्ट की जाएगी वो सिक्स परसेंट इन्वेस्ट की जाएगी, जो पहले इन्वेस्ट की जाती थी वन पॉइंट सेवन परसेंट, उससे बहुत ज़्यादा है सिक्स परसेंट। तो बहुत ही सही चीज़ है ये सब चीज़ें। और साथ ही साथ अपोजिशन के द्वारा कुछ criticism भी किया जा रहा है इसके बारे में, मैं आपको उसके बारे में भी बताऊंगा थोड़ा बहुत।
What is the criticism about? Can someone kindly tell me what is the criticism about?
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का।
तो जो criticism किया जा रहा है इस न्यू पॉलिसी का, वो इस बात के ऊपर किया जा रहा है कि जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सेवन्थ शेड्यूल में जो तीन लिस्ट दे रखी है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और जो कॉन्करेंट लिस्ट, उसमें से जो education सब्जेक्ट है वो स्टेट लिस्ट के अंडर में आता है। लेकिन जब ये पॉलिसी बनाई गई, जिसका ड्राफ्ट तैयार किया गया, तब स्टेट्स को इसके अंडर में लिया ही नहीं गया, उनसे डिस्कशन ही नहीं किया गया। और वैसे भी at the end of the day जो इम्प्लीमेंट करनी है पॉलिसी वो स्टेट्स को ही करनी है अपने अपने हिसाब से। तो एक और पॉइंट पे इस पॉलिसी का criticism किया जा रहा है, वो पॉइंट ये है कि इन्होंने फिफ्थ क्लास तक स्कूल्स को परमिशन दे रखी है कि वो अपनी रीजनल लैंग्वेज में पढ़ा सकते हैं, जो उनकी स्टेट की या जो उनकी एरिया की रीजनल लैंग्वेज है वो उसमें पढ़ा सकते हैं। तो आप एक बात समझिए, अगर कोई साउथ india का स्टूडेंट है, वो वहाँ पे फिफ्थ क्लास तक पढ़ता है और उसके बाद वो नॉर्थ india में शिफ्ट हो जाता है बाद में, तो वहाँ पे कैसे अंडरस्टैंड कर पाएगा वहाँ की लैंग्वेज या कैसे वो वहाँ पे बैलेंस कर पाएगा। तो इसके बारे में ये सब criticism चल रहा है। और आप भी अपना ओपिनियन इस पॉलिसी के बारे में जो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और साथ ही साथ इस video को लाइक करना ना भूलें, चैनल को Subscribe करना ना भूलें, इस video को Share करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।